imlie 30 December 2021। अर्पिता नर्मदा से पूछती है कि क्या उसने imlie को देखा क्योंकि वह गायब है और अपने पूर्व पति की शादी को याद करेगी। आर्यन उनकी बात सुनता है और कहता है कि imlie इतनी कमज़ोर नहीं है। अर्पिता कहती है कि उन्होंने imlie की आँखों में दर्द देखा है। नर्मदा कहती है कि इतनी कम उम्र में एक छोटी बच्ची ने इतना कष्ट सहा। अर्पिता imlie के लिए सहानुभूति जारी रखती है और आर्यन के हाथ में imlie का मोबाइल देखकर पूछती है कि उसे यह कैसे मिला। उसे घटना याद है। अर्पिता उसे imlie को खोजने के लिए कहती है जबकि वह अर्पिता को सूचित करती है। आर्यन सोचता है कि उसे और imlie को मज़बूत होने की ज़रूरत है। imlie कार की खिड़कियाँ खटखटाती रहती है और उसे बाहर निकालने की गुहार लगाती है। फिर वह अपने हेयर पिन से कार स्टार्ट करने की कोशिश करती है और असफल हो जाती है। आर्यन उसे पूरे घर में खोजता है और सोचता है कि वह कहाँ गई होगी। imlie फिर अपने नंगे हाथ से खिड़की से टकराती है और घायल हो जाती है। अनु मालिनी को रोना बंद करने के लिए सांत्वना देती है और अपनी भौहें साफ़ करने की कोशिश करती है। मालिनी कहती है कि यह दाग तो चला जाएगा, लेकिन उसके दिल में लगे उस दाग का क्या जो उसे आदि पाने के लिए बुरे काम करके मिला है। वह फिर imlie के बारे में पूछती है। अनु का कहना है कि उसने उसे एक कार में बंद कर दिया, उन्हें जाना चाहिए और ती परिवार को सूचित करना चाहिए कि उनके बेटे ने क्या किया। imlie का कहना है कि वह अब अपनी शादी के लिए चिंतित है और यकीन है कि जब imlie उसके पास नहीं लौटेगी तो आदि चिढ़ जाएगी और निश्चित रूप से मंडप में लौट आएगी क्योंकि वह अपनी सभी जिम्मेदारियों को पूरा करता है और imlie के बाद वह और उसका बच्चा उसकी सबसे महत्वपूर्ण जिम्मेदारियाँ हैं। Aditya एक मंदिर पहुँचता है और imlie को एक मंदिर में मिलने के लिए उसे संदेश भेजने की याद दिलाता है। मालिनी मंडप की ओर चलती है। देव उसे रोकता है और imlie के बारे में सोचने और आदि से शादी करने के लिए अडिग नहीं होने का अनुरोध करता है। मालिनी कहती है कि उन्हें लगा कि उनके पिता अपनी दोनों बेटियों से प्यार करते हैं, लेकिन वह केवल अपनी छोटी बेटी से प्यार करते हैं और अपनी बड़ी बेटी के बारे में भी नहीं सोचते। देव का कहना है कि imlie ने पहले Aditya से शादी की। मालिनी कहती है कि उसे इसके बारे में पता नहीं था, न ही वे दोनों, Aditya और imlie ने उसे अंधेरे में रखा और उसका जीवन बर्बाद कर दिया। वह पूछती है कि क्या वह चाहता है कि वह imlie की तरह एक और नाजायज बच्चे को जन्म दे और इसे दूसरों के जीवन को बर्बाद कर दे। देव उसे एक बार फिर से सोचने के लिए कहता है। मालिनी कहती है कि उसके पास है और वह मंडप तक जाती है। Aditya imlie का इंतज़ार करता रहता है। पंडित कहते हैं कि मंदिर बंद करने का समय आ गया है। वह कहता है कि वह किसी का इंतज़ार कर रहा है। पंडित ने उसे फोन करने के लिए कहा। आदि ने imlie को फोन किया, लेकिन उसका फोन नहीं मिल रहा है। मंडप पर पंडित दुल्हन को दूल्हे को बुलाने के लिए कहते हैं। मालिनी का कहना है कि Aditya 10 मिनट में मुहूर्त समाप्त होने से पहले आ जाएगा। आदि मंदिर से बाहर चला जाता है और imlie की आर्यन से बढ़ती निकटता को याद करता है और इसके बजाय आदि से लड़ता है। पंडित मंत्र शुरू करते हैं। imlie कार का दरवाज़ा खोलने की पूरी कोशिश करती है और सोचती है कि वह मालिनी को Aditya को फिर से धोखा नहीं देने देगी और चिल्लाती है कि कोई उसे बाहर निकाल देगा।
पंडित बताते हैं कि मुहूर्त का समय बीत चुका है। कैमरा टी परिवार के चेहरों पर फोकस करता है जो खुश महसूस करते हैं। देव अनु को ताना मारता है कि यह शादी दोबारा नहीं होगी और मालिनी को नए सिरे से शुरुआत करनी होगी। रूपाली अनु को ताना मारती है कि उसे अपनी बेटी को मंडप से बाहर निकालने में मदद करनी चाहिए और निषाद को शादी बंद होने पर लाइट बंद करने के लिए कहती है। Aditya का कहना है कि शादी रद्द नहीं हुई है और वह मंडप में चली जाती है, जबकि अपर्णा उसे रोकने की पूरी कोशिश करती है। वह पंडित जी से मंत्रों का जाप शुरू करने के लिए कहता है। अपर्णा का कहना है कि यह अशुभ होगा क्योंकि मुहूर्त बीत चुका है। वह कहता है कि उसे परवाह नहीं है और वह निश्चित रूप से मालिनी से शादी करेगा। मालिनी ने पंडित जी से फेरे के लिए मंत्र शुरू करने को कहा। Aditya पंडित जी को रोकता है और imlie और आर्यन को बुलाता है। आर्यन imlie की कार के पास से गुजरता है और उसे अंदर देखता है। imlie 30 दिसंबर।